ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं रत्ना साहू। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। देश में कोविड के बढ़ते मामलों को देखते हुए प्रधानमंत्री ने सभी मुख्यमंत्रियों से आवश्यकता पड़ने पर छोटे कोरोना नियंत्रण क्षेत्र बनाने की अपील की। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत निजी स्कूलों में प्रवेश के लिए आवेदन प्रक्रिया अब 22 मार्च से शुरू होगी। जगदलपुर में पुलिस ने हीरा तस्करी के आरोप में तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर सात सौ नग से अधिक हीरे बरामद किए और अगले तीन दिनों के दौरान प्रदेश के कुछ स्थानों पर हो सकती है हल्की वर्षा। मौसम विभाग ने उत्तरी और मध्य छत्तीसगढ़ में ओलावृष्टि होने की चेतावनी भी दी। कोरोना महामारी के खिलाफ देश एकजुट होकर लड़ रहा है। आप भी हमारे साथ सुरक्षा और बचाव के तीन आसान एहतियाती उपायों का संकल्प लें।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वायरस की दूसरी लहर के प्रसार को रोकने के लिए सभी जरूरी कदम उठाने की आवश्यकता पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि स्थिति को नियंत्रित करने के लिए त्वरित और ठोस काम करने की जरूरत है। श्री मोदी ने कहा कि पिछले एक सप्ताह में देश के सत्तर जिलों में कोविड के मामलों में डेढ़ सौ प्रतिशत की बढ़ोतरी की खबर है।
देश के सत्तर जिलों में तो पिछले कुछ हफ्तों में यह वृद्धि 150 परसेंट से भी ज्यादा है, 150 प्रतिशत से ज्यादा। अगर हम इस बढ़ती हुई महामारी को यहीं नहीं रोकेंगे तो देशव्यापी आउटब्रेक की स्थिति बन सकती है। हमें कोरोना की उस उभरती हुई सेकेंड पीक को तुरंत रोकना ही होगा और इसके लिए हमें क्विक और डिसाइसिव कदम उठाने होंगे।
आज राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों की बैठक को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना से लड़ाई में आज हम जहां तक पहुंचे हैं और जो विश्वास उससे आया है, उसे लापरवाही में नहीं बदला जाना चाहिए।
कोरोना की लड़ाई में हम आज जहां तक पहुंचे हैं, उसमें और उससे जो आत्मविश्वास आया है, ये आत्मविश्वास हमारा कॉन्फिडेंस ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं हो जाना चाहिए। हमारी ये सफलता लापरवाही में भी नहीं बदलनी चाहिए। हमें जनता को पैनिक मोड में भी नहीं लाना है। एक भय का साम्राज्य फैल जाए ये भी स्थिति नहीं लानी है। और कुछ सावधानियां बरत करके, कुछ इनिशिएटिव लेकर के हमें जनता को परेशानी से मुक्ति भी दिलानी है। अपने प्रयासों में हमें अपने पुराने अनुभवों को शामिल करके रणनीति बनानी होगी। हर राज्य के अपने अपने प्रयोग हैं, अच्छे प्रयोग हैं, अच्छे इनिशिएटिव हैं। कई राज्य दूसरे राज्यों से नए नए प्रयोग सीख भी रहे हैं। लेकिन अब एक साल में हमारी गवर्नमेंट मशीनरी को नीचे तक ऐसी स्थितियों में कैसे काम करना, करीब करीब ट्रेनिंग हो चुकी है। अब हमें प्रोएक्टिव होना जरूरी है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि लोग भयभीत न हों। श्री मोदी ने पिछले एक वर्ष से जारी टेस्ट, ट्रैक एंड ट्रीट, जांच संपर्क और उपचार के बारे में समान रूप से गंभीर होने पर भी जोर दिया। प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्रियों से अपील की कि वायरस के प्रसार को रोकने के लिए वे छोटे कंटेनमेंट जोन बनाने पर ध्यान केंद्रित करें। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल असम प्रवास पर होने की वजह से इस समीक्षा बैठक में भाग नहीं ले सके। उनके स्थान पर छत्तीसगढ़ की ओर से गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में शामिल हुए। छत्तीसगढ़ में कोविड टीकाकरण का कार्य जोर शोर से जारी है। राज्य में अब तक करीब नौ लाख इक्यासी हजार से अधिक लोगों को कोविड टीके लगाए जा चुके हैं, जिनमें सेकेंड डोज लेने वाले भी शामिल हैं। कल इकसठ हजार सात सौ से अधिक लोगों को कोरोना टीका लगाया गया। नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने कल बिल्हा सामुदायिक स्वास्थ्य केन्द्र में कोरोना का टीका लगवाया। इस मौके पर उन्होंने सभी लोगों से अपील की कि वे भी कोरोना मुक्त भारत अभियान में सहभागी बने। इस बीच प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामले फिर से बढ़ने लगे हैं। कल आठ सौ छप्पन नए मरीजों की पहचान की गई। इन्हें मिलाकर प्रदेश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर करीब तीन लाख अट्ठारह हजार हो गई है। महासमुंद के जिला चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर एनके मंडपे ने लोगों से अपील की है कि वे कोरोना से बचाव के लिए जरूरी सतर्कता बरतें।
कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, इसके लिए श्रोताओं को ये संदेश देना चाहूंगा कि कोरोना से बचने के लिए हमें मास्क का उपयोग करना है और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। दो गज की दूरी में रहकर सार्वजनिक स्थान पर ध्यान रखना है। साथ में अभी कोरोना के वैक्सीन लग रही है, कोरोना वैक्सीन लगाएं और कोरोना से मुक्त हो सके।
इस बीच राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने लोगों से अपील की है कि कोरोना संक्रमण के किसी भी तरह के लक्षण दिखने पर तत्काल जांच कराएं। साथ ही कोरोना से बचने के लिए आवश्यक सावधानियां जरूर बरतें।
राजधानी रायपुर के शहीद वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में road safety world series T twenty cricket प्रतियोगिता के तहत खेले जा रहे मैचों के दौरान अब स्टेडियम की क्षमता के आधे दर्शकों को ही प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि मैच के दौरान स्टेडियम के अंदर और बाहरी परिसर में कोविड प्रोटोकॉल का कड़ाई से पालन किया जाए। साथ ही मैच देखने आए दर्शक अनिवार्य रूप से मास्क लगाएं। दर्शक अगर मास्क नहीं लगाते हैं तो अर्थदंड वसूलने के साथ ही उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। इस प्रतियोगिता के तहत आज पहले सेमीफाइनल मुकाबले में भारत लीजेंड्स का मुकाबला वेस्टइंडीज लीजेंड्स से हो रहा है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत प्रदेश के निजी स्कूलों में प्रवेश के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू होने की तिथि एक सप्ताह आगे बढ़ा दी गई है। पहले पंद्रह मार्च से आवेदन की प्रक्रिया शुरू होनी थी, लेकिन अब बाईस मार्च से आवेदन लिए जाएंगे। लोक शिक्षण संचालनालय के अनुसार 22 मार्च से 22 अप्रैल तक अभिभावक निजी स्कूलों में प्रवेश के लिए आवेदन दे सकेंगे। वहीं आवंटन के बाद भी अगर निजी स्कूलों में सीट रिक्त रहती है तो आगामी 17 जून से 26 जून के बीच दूसरे चरण की भर्ती प्रक्रिया आयोजित की जाएगी। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं। और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। राज्य पाठ्यपुस्तक निगम में बहत्तर करोड़ रुपए से अधिक के अनियमित भुगतान का मामला सामने आया है। राज्य पाठ्यपुस्तक निगम के अध्यक्ष और प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता शैलेश नितिन त्रिवेदी ने छत्तीसगढ़ राज्य संपरीक्षा ऑडिट की रिपोर्ट का हवाला देते हुए यह खुलासा किया है। उन्होंने रायपुर में एक प्रेस वार्ता लेकर आरोप लगाया कि निगम के वरिष्ठ अधिकारियों ने बीते दो वर्षों के दौरान चेक भुगतान के मामले में सक्षम अधिकारी के संयुक्त हस्ताक्षर के बिना जारी चेक के माध्यम से करोड़ों रुपये की राशि निकाल ली। उन्होंने बताया कि निगम के नियमों के अनुसार एक लाख रुपये से अधिक के चेक पर वरिष्ठ प्रबंधक वित्त और महाप्रबंधक दोनों का ही संयुक्त हस्ताक्षर होना जरूरी है। श्री त्रिवेदी ने बताया कि इस मामले की जांच के आदेश दिए गए हैं और गड़बड़ी पाए जाने पर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जगदलपुर पुलिस ने हीरा और कोरंडम तस्करी के दो अलग अलग मामलों में कुल तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पहले मामले में बोधघाट थाना क्षेत्र में नया बस स्टैंड से दो संदिग्ध लोगों को पकड़ा गया। तलाशी में इनके पास से 535 नग हीरा और पांच नग कोरंडम बरामद किया है। वहीं एक अन्य घटना में शहर के चांदनी चौक से भी पुलिस ने हीरा तस्करी के मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। इसके पास से करीब साढ़े पांच लाख रुपये कीमत के एक सौ नवासी नग हीरे बरामद किए गए हैं। बीजापुर जिले के बेदरे थाना क्षेत्र स्थित तर्रेम पटेलपारा क्षेत्र से सुरक्षा बलों ने चार माओवादियों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से आईईडी भी बरामद किया गया है। गिरफ्तार माओवादियों पर केरकेली और बंदेपारा के बीच 40 जगहों पर सड़कों को काटकर आवागमन बाधित करने तथा शासकीय संपत्ति को नुकसान पहुंचाने का आरोप है। वहीं लोन वर्राटू अभियान के तहत दंतेवाड़ा जिले के बचेली थाने में दो लाख रूपये के एक इनामी माओवादी ने आत्मसमर्पण किया है। इस माओवादी पर सुरक्षा बलों पर हमला करने और बारूद लूटने की घटनाओं में शामिल रहने का आरोप है। और अब पेश है मौसम का हाल। मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के दौरान प्रदेश के एक दो स्थानों पर हल्की वर्षा होने या गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना जताई है। इस दौरान आकाशीय बिजली गिरने की चेतावनी भी दी गई है। रायपुर स्थित मौसम विज्ञान केन्द्र से मिली जानकारी के मुताबिक 19 मार्च को प्रदेश में एक दो स्थानों पर ओलावृष्टि होने के साथ ही तेज हवाएं चल सकती है। इस दौरान राज्य के मध्य और उत्तरी भाग में ओलावृष्टि होने की अधिक संभावना है। राजधानी रायपुर में इन दिनों राष्ट्रीय किताब मेला चल रहा है। बूढ़ा तालाब के पास इंडोर स्टेडियम में लगे इस मेले में देश के अनेक प्रतिष्ठित प्रकाशन संस्थानों के स्टॉल लगे हैं। सूचना और प्रसारण मंत्रालय के प्रकाशन विभाग का स्टॉल लोगों के आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। इस स्टॉल में उपलब्ध भारत के स्वाधीनता संग्राम और इसके नायकों से संबंधित पुस्तकों की विशेष मांग देखी जा रही है। यह पुस्तक मेला 21 मार्च तक चलेगा। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। दुर्ग जिले के बठेना गांव में एक ही परिवार के पांच लोगों की संदिग्ध परिस्थितियों में हुई मृत्यु की घटना और प्रदेश में बढ़ते अपराधों के विरोध में आज भारतीय जनता पार्टी के विभिन्न मंडलों में सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। भारतीय जनता पार्टी ने कोंडागांव के जिला पंचायत सदस्य बाल सिंह बघेल को अनुशासनहीनता के आरोप में प्राथमिक सदस्यता से निष्कासित कर दिया है। राजनांदगांव के बसंतपुर स्थित मेडिकल अस्पताल में एक चिकित्सक के साथ कथित मारपीट करने और अस्पताल परिसर में तोड़फोड़ करने वाले आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग को लेकर जूनियर डॉक्टरों ने आज प्रदर्शन किया। जांजगीर चांपा जिले के मुलमुला थाना क्षेत्र स्थित नरियरा गांव में एक प्रधान आरक्षक से मारपीट के मामले में पुलिस ने सात आरोपियों को गिरफ्तार किया है। जांजगीर चांपा जिला रोजगार कार्यालय और स्व रोजगार मार्गदर्शन केन्द्र द्वारा डभरा स्थित शासकीय आईटीआई परिसर में 22 मार्च को रोजगार पंजीयन और प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया जाएगा। कोंडागांव में चल रहा वार्षिक मेला पारंपरिक रीति रिवाजों के साथ कल संपन्न हुआ। दुर्ग में यातायात पुलिस द्वारा ध्वनि प्रदूषण करने और सड़क पर हुड़दंग मचाने वाले बाइकर्स के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है। इसके तहत बारह वाहन जब्त कर उनसे चालान वसूला गया है। राजनांदगांव जिले के 24 गांवों में गर्मी के दिनों में पेयजल की उपलब्धता के लिए मोंगरा बैराज से पानी छोड़ा गया है। जिला कलेक्टर के अनुसार आगामी तीन चार दिनों के भीतर यह पानी राजनांदगांव से होकर ईरा एनीकट पहुंच जाएगा। जांजगीर चांपा जिले के शिवरीनारायण इलाके में स्थित लोहरसी गांव में एक पिकअप की टक्कर से दो बच्चों की मौत हो गई। जशपुर नगर में पुलिस ने ओडिशा से लाया जा रहा करीब 45 किलो गांजा बरामद किया है। पुलिस ने इस मामले में तपकरा थाना क्षेत्र से दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। जब्त किए गए गांजे की अनुमानित कीमत तीन लाख रूपये बताई गई है। कोरिया जिले के मनेन्द्रगढ़ और पटना पुलिस ने बीती रात एक ट्रक से करीब छह लाख रूपये कीमत की पचास पेटी अवैध शराब जब्त की है। महासमुंद जिले के तुमगांव नगर पंचायत स्थित सपेरा डेरा गांव में बीती रात दो दंतैल हाथियों के पहुंचने से स्थानीय लोगों में दहशत का माहौल है। वन विभाग के अमले ने इन हाथियों को दूसरे क्षेत्र में खदेड़ दिया है और कोंडागांव के दक्षिण वन मंडल क्षेत्र में वन विभाग ने एक चीतल का शिकार करने के मामले में नौ ग्रामीणों को गिरफ्तार किया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। देश में कोविड के बढ़ते मामलों को देखते हुए प्रधानमंत्री ने सभी मुख्यमंत्रियों से आवश्यकता पड़ने पर छोटे कोरोना नियंत्रण क्षेत्र बनाने की अपील की। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत निजी स्कूलों में प्रवेश के लिए आवेदन प्रक्रिया अब 22 मार्च से शुरू होगी। जगदलपुर में पुलिस ने हीरा तस्करी के आरोप में तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर 700 नग से अधिक हीरे बरामद किए और अगले तीन दिनों के दौरान प्रदेश के कुछ स्थानों पर हो सकती है हल्की वर्षा। मौसम विभाग ने उत्तरी और मध्य छत्तीसगढ़ में ओलावृष्टि होने की चेतावनी भी दी। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।